तो स्वागत है दोस्तों आपका आपके चैनल परमा एडुग्यान में। मैं आप सभी लोगों के लिए b.ed 2nd ईयर का जो प्रीवियस ईयर के पेपर हुए हैं उसका पेपर लेके आया हूँ 2019 का। आप सभी को पता है कि मैंने संजय पब्लिकेशन और अतुल पब्लिकेशन के एमसीक्यूज़ करवा दिए हैं, उसकी प्लेलिस्ट भी मैंने बना दी है। अभी मैं इंग्लिश माध्यम से संजय पब्लिकेशन के एमसीक्यूज़ करा रहा हूँ, तो उसका भी पेपर मैं इसके बाद ही लेके आऊँगा, क्योंकि उसकी एक पेपर हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। और हिंदी में ये पेपर लेके आया हूँ 2019 का, इसके उपरांत उसके बाद मैं इंग्लिश में भी 2019 का पेपर लेके आऊँगा प्रीवियस ईयर का। तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी हम लोग सारे करेंगे जो भी आए हुए हैं अभी तक एमसीक्यूज़ में। तो आज हम लोग करते हैं पेपर वन का, जो कि आपका है BD-201 नॉलेज एंड करिकुलम। इसके बाद यही पेपर इंग्लिश लैंग्वेज में हम लोग करेंगे BD-201 का ही। तो इस पेपर को स्टार्ट करते हैं। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप सभी को वीडियो आसानी से मिलते रहेंगे। और इस पे-, पेपर का भी पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप उसको ज्वाइन कर लें, वहाँ से आपको ये मिल जाएगा। चैनल को शेयर भी करते रहें और जो भी सुझाव हो कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताते रहें। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना पेपर ये नॉलेज एंड करिकुलम। तो इसका क्वेश्चन संख्या एक है, student activities in the secondary school के लेखक हैं ऑप्शन संख्या बा एडगर जी जॉन्स्टन तथा रोलैंड सी फॉन्स। क्वेश्चन दो, कौन सी पाठ्य सहगामी क्रिया सामाजिक कल्याण संबंधी क्रियाओं का अंग नहीं है? तो ऑप्शन संख्या द निबंध प्रतियोगिता। क्वेश्चन तीन, संवेद विवेकपूर्ण सिद्धांत के जन्मदाता हैं ऑप्शन संख्या ब अरस्तु। क्वेश्चन चार, अनुभववादी सिद्धांत के जन्मदाता कौन है? ऑप्शन संख्या सा जॉन लॉक। क्वेश्चन पाँच, दर्शन की कौन सी शाखा ज्ञान से संबंध रखती है? तो ऑप्शन संख्या ब ज्ञान मीमांसा। क्वेश्चन छः, हंटर आयोग का गठन कब हुआ? तो ऑप्शन संख्या ब 1822 में हुआ है। क्वेश्चन सेवन, त्रिभाषा सूत्र किया गया ऑप्शन संख्या सा 1968 में। क्वेश्चन आठ, निम्नलिखित में कौन सा चरण हिल्डा टाबा मॉडल जो कि 1902 से 1967 का भाग नहीं है? तो ऑप्शन संख्या बा पाठ्यचर्या परिकल्पना। क्वेश्चन नौ, किसने कहा ज्ञान वह है जो मनुष्य के मन को प्रकाशित करता है? ऑप्शन संख्या बा रसेल। क्वेश्चन दस, उपनिषद के अनुसार ज्ञान कितने प्रकार का होता है? तो ऑप्शन संख्या सा दो। ये सारे प्रश्न आपके जो एमसीक्यूज कराए हैं संजय पब्लिकेशन अतुल पब्लिकेशन वहाँ पे दिए गए हैं। तो आप अगर उन वीडियोस को अच्छे से देख लेते हैं, उसकी प्लेलिस्ट मैंने बनाई हुई है, तो आप आसानी से सारे क्वेश्चन आने वाले एग्जाम्स में कर पाएंगे। तो उन वीडियोस को आप ज़्यादा से ज़्यादा देखते रहिए। क्वेश्चन संख्या दस, उपनिषद के अनुसार ज्ञान कितने प्रकार का होता है? ऑप्शन संख्या स दो प्रकार के। क्वेश्चन ग्यारह, श्रीमद् भागवत गीता के किस अध्याय में ज्ञान के तीन प्रकार बताए गए हैं? तो ऑप्शन संख्या द अठारहवें अध्याय में। क्वेश्चन बारह, ज्ञान से संबंधित बुद्धिवाद का सिद्धांत दिया है ऑप्शन संख्या अ सुकरात एवं प्लेटो ने। क्वेश्चन तेरह, आगमन विधि के अंतर्गत ज्ञान प्रदान किया जाता है ऑप्शन संख्या ब विशिष्ट से सामान्य की ओर।
क्वेश्चन संख्या चौदह है, निम्न में कौन सा कथन असत्य है? तो ऑप्शन संख्या द, ज्ञान प्राप्ति की सीमा होती है। बल्कि जो और हैं उनको देख लेते हैं। ज्ञान का स्वरूप अनुभवजन्य होता है, यह सही है। ज्ञान सदैव गतिमान रहता है, यह भी सही है। स, ज्ञान का आधार सूचना होती है, यह भी सही है। या आप देखेंगे 2021 का जो पेपर है उसमें यह दिया गया है ज्ञान का आधार सूचना वाला। तो चौदह का ऑप्शन संख्या द यहाँ पे है। क्वेश्चन संख्या पंद्रह है, ब्लूम टेक्सोनोमी के अनुसार शैक्षिक उद्देश्यों को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? तो ऑप्शन संख्या स तीन भागों में। क्वेश्चन सोलह है, निम्न में कौन सा ज्ञानात्मक पक्ष के अंतर्गत नहीं आता है? तो ऑप्शन संख्या सा स्मृति। क्वेश्चन सत्रह है, निम्न में कौन सी विधि तर्क पर आधारित है? तो ऑप्शन संख्या दा दोनों, आ और बा। आ है आगमन विधि और बा है निगमन विधि। क्वेश्चन अठारह है, ज्ञान के स्रोत हैं। तो ऑप्शन संख्या द उपर्युक्त सभी, सभी में कौन कौन से हैं? इंद्रिय अनुभव, तर्क बुद्धि और अंतः प्रज्ञा। क्वेश्चन उन्नीस, निम्नलिखित में से कौन सा ज्ञान का सिद्धांत नहीं है? तो ऑप्शन संख्या सा अनुभवों की पूर्णता का सिद्धांत। क्वेश्चन बीस, ज्ञान सर्वोच्च सद्गुण है, कथन है ऑप्शन संख्या स सुकरात का। क्वेश्चन इक्कीस, निम्नलिखित में से ज्ञान प्राप्त करने की कौन सी विधि है? तो ऑप्शन संख्या द उपयुक्त सभी कौन कौन सी हैं? प्रत्यक्ष विधि, निगमन विधि और प्रयोग विधि। क्वेश्चन बाईस, कौन सा कथन सही नहीं है? इसमें आ ज्ञान सांस्कृतिक ठहराव लाता है, यही सही नहीं है, बाकी सभी सही है। वो भी ऑप्शन देख लेते हैं। ज्ञान संस्कृति का संरक्षण करता है, सही है। ज्ञान संस्कृति का हस्तांतरण करता है, यह भी सही है। ज्ञान संस्कृति का विकास करता है, यह भी सही है। तो बाईस का ऑप्शन संख्या आ। क्वेश्चन तेईस, एमिल का लेखक कौन है? तो एमिल का लेखक है ऑप्शन संख्या सा रूसो। क्वेश्चन चौबीस, रिपब्लिक का रचयिता कौन है? तो ऑप्शन संख्या बा प्लेटो है। क्वेश्चन पच्चीस, बालक की खोज के लेखक हैं ऑप्शन संख्या द मॉन्टेसरी। क्वेश्चन छब्बीस, विद्यालय एवं समाज के लेखक हैं ऑप्शन संख्या बा डीवी। क्वेश्चन सत्ताईस, नेतृत्व संगठन में व्यक्तियों के साथ काम करने, उनको प्रेरित करने एवं विकसित करने की प्रक्रिया है, यह बात किसने बोली? तो ऑप्शन संख्या आ, ये बोली स्टीफन जे नेजविच ने। क्वेश्चन अट्ठाईस, निम्नलिखित में से कौन नेतृत्व की प्रभावहीन शैली है? तो ऑप्शन संख्या द ब तथा स दोनों। क्वेश्चन उनतीस, नेतृत्व का भाग है ऑप्शन संख्या द उपयुक्त सभी, मतलब सहयोग, सामाजिकता और बौद्धिक शक्ति। क्वेश्चन तीस, इनमें से कौन नेतृत्व के बौद्धिक गुण का प्रकार नहीं है? तो ऑप्शन संख्या सा है स्फूर्ति एवं सहनशीलता। क्वेश्चन इकतीस, निम्नलिखित में से कौन सा नेतृत्व का प्रकार नहीं है? तो ऑप्शन संख्या आ लोकप्रिय नेतृत्व। क्वेश्चन बत्तीस, नेतृत्व को किस प्रकार परिभाषित किया जा सकता है? तो ऑप्शन संख्या द उपयुक्त सभी, मतलब व्यक्तिगत गुण, व्यवहारिक कौशल और प्रभावित करने की कला। क्वेश्चन तैंतीस, नेतृत्व की वह शैली जिनके सारे अधिकार एक ही व्यक्ति में होते हैं कहलाती है ऑप्शन संख्या बा निरंकुश शैली। क्वेश्चन चौंतीस, प्रबंधन का मुख्य तत्व है ऑप्शन संख्या द उपयुक्त सभी, मतलब संगठन, नियंत्रण और नियोजन।
क्वेश्चन पैंतीस, शिक्षा एक द्विमुखी प्रक्रिया है, यह कथन है ऑप्शन संख्या आ एडम्स का। क्वेश्चन छत्तीस, विद्यालय में प्रधानाचार्य की भूमिका होती है, तो ऑप्शन संख्या बा पर्यवेक्षक के रूप में। क्वेश्चन सैंतीस, माध्यमिक शिक्षा आयोग का अन्य नाम है, तो ऑप्शन संख्या बा मुदलियार आयोग। क्वेश्चन अड़तीस, मुदलियार आयोग का गठन कब होता है, हुआ है, तो ऑप्शन संख्या सा उन्नीस सौ बावन तिरपन। क्वेश्चन उनतालीस, व्यावसायिक शिक्षा पाठ्यक्रम में किस विषय को सम्मिलित नहीं किया जा सकता है, तो ऑप्शन संख्या दा नैतिक एवं आध्यात्मिक शिक्षा संबंधी कार्यक्रम। क्वेश्चन चालीस, जॉन डीवी के त्रिध्रुवीय मॉडल में निम्न में कौन सा सम्मिलित नहीं है, तो ऑप्शन संख्या बा प्रबंधन। क्वेश्चन इकतालीस, राधाकृष्णन आयोग ने किस स्तर की शिक्षा पर सिफारिशें की थी, तो ऑप्शन संख्या आ उच्च शिक्षा। क्वेश्चन बयालीस, पाठ्यचर्या में वे सभी क्रियाएं सम्मिलित हैं जिनका हम शिक्षा के उद्देश्य की प्राप्ति हेतु विद्यालयों में उपयोग करते हैं, यह कथन है ऑप्शन संख्या सा मुनरो का। क्वेश्चन तैंतालीस, पाठ्यक्रम निर्माण का कौन सा प्रमुख आधार नहीं है, तो ऑप्शन संख्या आ आर्थिक। क्वेश्चन चवालीस, पाठ्यचर्या के उद्देश्य हैं ऑप्शन संख्या दा उपयुक्त सभी, मतलब बालकों का सर्वांगीण विकास, नैतिक चरित्र का निर्माण और मानसिक शक्तियों का विकास, तो चवालीस का ऑप्शन संख्या दा। क्वेश्चन पैंतालीस, शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ छाछठ की रिपोर्ट का शीर्षक है ऑप्शन संख्या अ शिक्षा एवं राष्ट्रीय विकास। क्वेश्चन छियालीस, भारतीय शिक्षा आयोग अठारह सौ बयासी के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन संख्या अ हंटर। क्वेश्चन सैंतालीस, सैडलर आयोग की सिफारिशों के आधार पर भारत सरकार ने नीति में सुधार किया, तो ऑप्शन संख्या अ है 1917 में। क्वेश्चन अड़तालीस, पाठ्यचर्या चयन तथा निर्माण हेतु मापदंड है, तो ऑप्शन संख्या बा के साथ जाएंगे उद्देश्यों के आधार पर। क्वेश्चन उनचास, डी के व्हीलर के अनुसार पाठ्यचर्या निर्माण प्रक्रिया को चरणों में बांटा गया है, तो ऑप्शन संख्या स पाँच। क्वेश्चन पचास, पाठ्यक्रम का कौन सा प्रकार गांधी जी के बुनियादी शिक्षा की कल्पना पर आधारित है, तो ऑप्शन संख्या बा शिल्प कला केंद्रित पाठ्यक्रम। इक्यावन, कलाकार जो कि शिक्षक के हाथ में यह पाठ्यचर्या एक साधन है जिससे वह पदार्थ शिक्षार्थी को अपने आदर्श उद्देश्य के अनुसार अपने स्टूडियो स्कूल में ढाल सके। यह बात किसने बोली, तो ऑप्शन संख्या दा कनिंघम। क्वेश्चन बावन, पुस्तक केंद्रित पाठ्यचर्या का अन्य नाम क्या है? ऑप्शन संख्या बा विषय केंद्रित पाठ्यचर्या। क्वेश्चन तिरपन, क्यूरेरे का शाब्दिक शब्द अर्थ क्या है? ऑप्शन संख्या आ दौड़ का मैदान। क्वेश्चन चौवन, वीईपी का पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम है ऑप्शन संख्या सात वोकेशनल एजुकेशन प्रोग्राम। क्वेश्चन पचपन, सत्यम शिवम सुंदरम को विकसित किया था ऑप्शन संख्या बा आदर्शवाद ने। क्वेश्चन छप्पन, समावेशी शिक्षा किसके द्वारा प्रारंभ हुई? तो ऑप्शन संख्या बा एनसीएफ 2005। क्वेश्चन सत्तावन, निम्नलिखित में से किस स्तर का अभिकरण पाठ्यक्रम निर्माण में योगदान देता है? तो ऑप्शन संख्या दा उपयुक्त सभी, मतलब जिला स्तर का, राष्ट्रीय स्तर का और राज्य स्तर का।
क्वेश्चन अट्ठावन, शिक्षा में वैज्ञानिक प्रवृत्ति लाने का श्रेय दिया जाता है तो ऑप्शन संख्या आ, यथार्थवाद को। क्वेश्चन उनसठ, शिक्षा के उद्देश्य हैं, ऑप्शन संख्या बा, परिवर्तित होते रहते हैं। क्वेश्चन साठ, तर्क प्रक्रिया है, ऑप्शन संख्या स और व दोनों, मतलब मानसिक और बौद्धिक। क्वेश्चन इकसठ, पाठ्येतर पाठ्यचर्या के अंतर्गत आते हैं, ऑप्शन संख्या दा, उपर्युक्त सभी, एनसीसी, रेड क्रॉस और स्काउटिंग। क्वेश्चन बासठ, शिक्षण प्रक्रिया में निम्नलिखित में सर्वाधिक महत्वपूर्ण कौन है? तो ऑप्शन संख्या दा, शिक्षक। तिरसठ, शिक्षक केंद्रित शिक्षक प्रणाली में छात्र होते हैं, ऑप्शन संख्या आ, श्रोता। क्वेश्चन चौसठ, करके सीखना सिद्धांत किस विधि पर आधारित है? तो ऑप्शन संख्या आ, प्रयोगशाला विधि। क्वेश्चन पैंसठ, माध्यमिक स्तर की शिक्षा के लिए उपयुक्त विधि है, ऑप्शन संख्या दा, प्रदर्शन विधि। क्वेश्चन छियासठ, भाषा शिक्षण में प्रयोग की जाने वाली वे सामग्रियां जिनका प्रयोग सुनने में किया जाता है कहलाती हैं, ऑप्शन संख्या बा, श्रव्य सामग्रियां। क्वेश्चन सड़सठ, कौन सा यंत्र श्रव्य दृश्य सामग्री कहलाता है? ऑप्शन संख्या दा, टेलीविजन। क्वेश्चन अड़सठ, एनसीएफ 2005 की राष्ट्रीय संचालन समिति में सदस्यों की संख्या थी, तो ऑप्शन संख्या स, पैंतीस। क्वेश्चन उनहत्तर, एनसीएफ 2005 की राष्ट्रीय संचालन समिति के अध्यक्ष थे, ऑप्शन संख्या आ, प्रोफेसर यशपाल। क्वेश्चन सत्तर, प्रैग्मेटिज्म शब्द किस भाषा से लिया गया है? तो ऑप्शन संख्या द, ग्रीक भाषा से। क्वेश्चन इकहत्तर, लैंग्वेज शब्द की उत्पत्ति हुई है, तो ऑप्शन संख्या स, फ्रेंच भाषा के लैंग्वा से। क्वेश्चन बहत्तर, शिक्षा में त्रिभाषा सूत्र की सिफारिश किस आयोग द्वारा की गई? तो ऑप्शन संख्या आ, कोठारी आयोग। क्वेश्चन तिहत्तर, निम्न में से क्या थ्री आर्स के अंतर्गत नहीं आता है? तो ऑप्शन संख्या द, अनुक्रिया। क्वेश्चन चौहत्तर, ten plus two plus three शिक्षा संरचना पूरे देश में अनिवार्य रूप से लागू की गई, तो ऑप्शन संख्या सा के साथ जाएंगे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी उन्नीस सौ छियासी द्वारा। क्वेश्चन पचहत्तर, पाठ्यचर्या परिकल्पना के अंतर आने वाले तत्वों में से नहीं है, तो ऑप्शन संख्या द, ज्ञान। क्वेश्चन छिहत्तर, निम्न में से क्या पाठ्यचर्या परिकल्पना का चरण नहीं है? तो ऑप्शन संख्या द, मूल्यांकन। क्वेश्चन सतहत्तर, निम्न में से कौन जवाबदेही प्रक्रिया का प्रमुख तत्व नहीं है? तो ऑप्शन संख्या सा, जवाबदेही कैसी। क्वेश्चन अठहत्तर, अनिवार्य विषयों के अंतर्गत आने वाला विषय है, ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, मतलब मातृभाषा, हिंदी या अंग्रेजी और सा सामान्य विज्ञान तथा गणित। क्वेश्चन उन्यासी, ई के फ्रेटवेल के अनुसार पाठ्य सहगामी क्रियाओं को कितने भागों में बांटा गया है? तो ऑप्शन संख्या आ, छः। क्वेश्चन अस्सी, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 किसके द्वारा तैयार की गई थी? ऑप्शन संख्या बा, N C E R T. Please comment the full form of N C E R T, U G C, डाइट, इन सभी की फुल फॉर्म को आप कमेंट करें प्लीज़। क्वेश्चन 81, निम्नलिखित में से कौन सा पाठ्यक्रम का आधार नहीं है? तो ऑप्शन संख्या आ, धर्म ग्रंथ पर आधारित। क्वेश्चन बयासी, निम्नलिखित में से किस सामाजिक कारक की भूमिका पाठ्यक्रम में नहीं होती? तो ऑप्शन संख्या द, शिक्षक की जाति। क्वेश्चन तिरासी, किसके अनुसार शिक्षक मनुष्य का निर्माता है? तो ऑप्शन संख्या बा, जॉन एडम्स। क्वेश्चन चौरासी, डिसिप्लिन शब्द की उत्पत्ति हुई है शब्द डिसिपल से, ऑप्शन संख्या बा। क्वेश्चन पचासी, अनुशासन के प्रकार हैं, ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, मतलब दमनात्मक अनुशासन, प्रभावात्मक अनुशासन और सा मुक्तयात्मक अनुशासन। क्वेश्चन संख्या छियासी, अनुशासन बनाने की नकारात्मक विधि है, ऑप्शन संख्या बा, आलो, आलोचनात्मक दृष्टिकोण। क्वेश्चन सत्तासी, अनुशासन वह साधन है जिसके द्वारा बालकों को व्यवस्था, उत्तम आचरण तथा उसमें निहित सर्वोच्च गुणों की आदत को प्राप्त करने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है। यह कथन है ऑप्शन संख्या बा, बोर्ड ऑफ एजुकेशन। क्वेश्चन अट्ठासी, अनुशासन का अर्थ अपनी भावनाओं तथा शक्तियों को नियंत्रण के अधीन करना है जो अव्यवस्था को शासन प्रदान करता है। यह कथन है ऑप्शन संख्या आ, टीपी नन का। क्वेश्चन नवासी, कौन सी पाठ्य सहगामी क्रिया विद्यालय प्रकाशन के अंतर्गत आती है? तो ऑप्शन संख्या बा, विद्यालय पत्रिका। क्वेश्चन नब्बे, संसाधन विकास मंत्रालय ने किस दिन एनसीईआरटी की कार्यकारिणी की बैठक को बुलाया था? तो ऑप्शन संख्या बा, चौदह जुलाई 2004। क्वेश्चन संख्या इक्यानवे, इनमें से कौन दंड का सिद्धांत नहीं है? तो ऑप्शन संख्या आ, अनुयायियों का सिद्धांत। क्वेश्चन बानवे, प्रशासनिक मॉडल प्रतिपादित किया गया, ऑप्शन संख्या द, उपयुक्त सभी द्वारा, मतलब सेलर द्वारा, अलेक्जेंडर द्वारा और सा लुइस द्वारा। क्वेश्चन तिरानवे, डिप, डिपाइपिल शब्द का अर्थ क्या है? ऑप्शन संख्या बा, शिष्य। क्वेश्चन चौरानवे, आदर्शवाद किस प्रकार के अनुशासन का समर्थन करता है? तो ऑप्शन संख्या सा, प्रभावात्मक। क्वेश्चन पंचानवे, प्रकृतिवाद किस प्रकार के अनुशासन का समर्थन करता है? ऑप्शन संख्या बा, मुक्तयात्मक। क्वेश्चन संख्या छियानवे, निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान प्राकृतिक परिणामों तथा दंड का समर्थन करता है? ऑप्शन संख्या सा, स्पेंसर। क्वेश्चन सत्तानवे, निम्नलिखित में से कौन सी अनुशासन के विकास की अवस्था नहीं है? तो ऑप्शन संख्या आ, समूह अनुशासन। क्वेश्चन अट्ठानवे, रूसो किस दंड के समर्थक थे? ऑप्शन संख्या सा, प्राकृतिक। क्वेश्चन निन्यानवे, निम्नलिखित में से कौन सा अनुशासन का सकारात्मक साधन है? तो ऑप्शन संख्या आ, पुरस्कार। क्वेश्चन सौ और आखिरी, निम्नलिखित में से कौन शिक्षण प्रक्रिया का भाग है? तो ऑप्शन संख्या द, विद्यार्थी शिक्षण और पाठ्यक्रम। तो ये हमारा 2019 का जो प्रीवियस ईयर है ये कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको हिंदी माध्यम का 2020 का और इसके बाद जो री एग्ज़ाम हुआ है वो भी लेके आऊँगा और यही सेम पेपर मैं इंग्लिश में भी आपको कराऊंगा। तो इसकी भी मैं एक अलग से प्लेलिस्ट बना दूंगा प्रीवियस ईयर की, आप वहाँ से सारे पेपर्स आप देख पाएंगे। 2020 वाले भी, 2019 वाले और 2021 में जो भी जिस तरह से एग्जाम्स हुए हैं सभी की प्लेलिस्ट मैंने बना दी है और आप उनको देखते रहिए और प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करें जिससे कि जो भी आपको वीडियोज़ हैं वो आसानी से मिलते रहें। Thank you, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।